नमस्कार ये धर्म रहस है और मैं डाक्टर राजविनिस्प्रह आप से बात कर रहा हूं अपने चैनल धर्म रहस विद डाक्टर राजविनिस्प्रह के माध्यम से अभी पिछले दुनों किसी ने मुझसे कमेंट करके पूछा कि क्या टेलीपैथी होती है और भी उसने टेलीपैथी के बारे में कई अटपटे प्रश्ण किये और कहा कि वो टेलीपैथी नहीं कर पाते हैं और लगवगनों ने ये माना कि टेलीपैथी नहीं होती है मैं आप से कुछ तथिकत बातने करना चाहता हूँ पहली बात तो ये है कि यूट्यूब पर एक फैशन चल गया है कि किशी भी टॉपिक को कोई भी ऐसा टॉपिक चाहे वो इस शरीर से बाहर निकलने का नहीं क्यों नहीं उसको इतने आसानी से बता देते हैं इतनी आसानी से बोल देते हैं जैसे सब कोई इसको कर सकते हैं हर व्यक्ति हर काम कर सकता है एक सोचने वाली बात है कि जो काम जिस तरह का अभ्यास चाहिए इन कामों के लिए बिना अभ्यास के कुछ भी नहीं होता है संसार में शरीर से बाहर निकलने का अन्वव कैसा होता है ध्यान का अन्वव कैसा होता है ध्यान में क्या कर सकते हैं ध्यान से ये चीज कैसे प्राप्त कर सकते हैं ध्यान में कैसा अन्वव होता है ये बहुत सारे ऐसे विशे हैं जो बहुत गूर भी है लेकिन YouTube पर एक चलन चल गया है अपनी दर्शकों की संख्या बढ़ाने के लिए TRP बढ़ाने के लिए इतना आसानी से पेश कर दिया जाता है कि कोई भी इसकार को कर सकता है तो पहली बात तो यह है कि इतना आसान कुछ भी नहीं होता इस संसार में सबसे बड़ा खेल विचारों का ही है अगर आपने विचारों को नियंद्रित करना सीख लिया अगर आपने विचारों पर विजय पाली तो निश्चित रूप से आप वो सब कुछ कर सकेंगे जो आप करना चाहते हैं जो आपको लगता है कि वह संभव है आप अगर एक मिनट बैठ कर सोचें अपने उपर अपने पूरे व्यक्तित पर ध्यान दें तो आप यह पाएंगे कि या तो आप हर छण अतीत के बारे में सोचते हैं या फिर हर छण फ्यूचर यानि भवश्य के बारे मे वर्तमान में तो कोई विचार आपका होता ही नहीं और जब ये विचारों का प्रवाह अतीत में या भविश्य की कल्पनाओं में चलता है तो वो प्रवाह आपके अंदर की उर्जा को आपके मस्तिष की उर्जा को बुरी तरह से नस्ट करता है और जब उर्जा मस्तिष की नश्टो जाती है तो उससे कोई भी कार कर पाना फिर असंभव होता है अब मैं आप से बात करता हूं कि क्या टैलीपैथी होती है अगर टैलीपैथी नहीं होती तो यह सब दस्तित्तु में ही क्यों होता है टैलीपैथी के मतलब होता है कि हम अपने विचार को किसी दूसरे व्यक्ति के मस्तिश्क में भेज दें चाहिए व्यक्ति हमारे पास हो या हम से दूर हो अमेरिका में बहुत सारे प्रयोग इस तरह के हुए हैं लोगों ने किये हैं कि अगर कोई व्यक्ति जैसे सामने जा रहा है अगर आप उस व्यक्ति के आग्या चक्र यानि दोनों भौों के मध्य में निरंतर देखते रहें एक टक और उस व्यक्ति को कुछ न बताएं तो आप ये पाएंगे कि कुछ समय बाद उस व्यक्ति को एक अजीब सी बेचनी एक अजीब सी घबराट होने लगती है और ऐसा ही नहीं कई बार ये भी दिखा गया है कि अगर कोई व्यक्ति जा रहा है उसके पीछे सिर पर ठीक उसी स्थान पर आप दिश्टी केंद्रित करें जहां कि दोनों भूहों के मध्य का स्थान है उस स्थान को पीछे कलपना करें सिर के पीछे वो वहाँ पर अपनी दस्टी गढ़ा दें और उसको लगातार देखते रहें और लगातार कुछ मिनट देखने के बाद उसे आग्या दें के पीछे पलट कर देखो या कोई भी आग्या दें कोई भी सेंटेंस ऐसा बोलें तो आप ये पाएंगे वो व्यक्ति तुरंत पीछे पलट कर देखता है ये टेलीपैथी का एक बहुत छोटा सा उदार्ण है अगर आपको और कुछ शकर बढ़ा करना है तो सबसे पहले अपने विचारों से आपको मुक्त होना पड़ेगा उन विचारों को हटाना पड़ेगा जिस समय आप सोने जा रहे हो र हो रहे हैं आप सोने जा रहे हैं उससे पहले सभी विचारों को धीरे धीरे विदा कीजिए और एक छण जब आप सोने वाले हैं सोने से ठीक पहले जब कोई विचार आपके दिमाग में नहीं है अगर आप उस छण किसी विक्ति का विचार अपने दिमाग में करते हैं अप चित रूप से वो बात उस तक जरूर पहुंचे ही लेकिन ये एक दिन के अभ्यास में नहीं होता इसके लिए रंतर अभ्यास के आवशकता होती है इसलिए आपको अभ्यास करना है अपने विचारों से मुक्ति का अगर ये आपने कर लिया तो टैली पैथी बिल्कुल संभव ठीक उसी moyens जैसे मैं आप से आमने सामने बात करना हूं आप भी किसी दूसरे विकति से लेकिन वह वीठी आपकी जानि पहचान कنا लगा है इसलिए इस को अब्यास के बाद आप वीडियो में अगर आपको अच्छा लगाओ तो इस ये लाइक कीजिए सबस्क्राइब कीजिए और हाँ इस पर कमेंट जरूर लिखिए क्योंकि आप जो कमेंट देते हैं वह कमेंट पब्लिक तक पहुंचते हैं पब्लिक उसे देखती है और वह चीजें वहां तक पहुंचती हैं उनकाई भला होता है